प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस video में हम हिंदी के ऐसे नियम पढ़ेंगे जिससे आप हिंदी शुद्ध और सही लिख सकेंगे। यह नियम इतने महत्वपूर्ण हैं कि आपको पहले किसी ने नहीं बताए होंगे। चलिए video को शुरू करते हैं। देखिए, आपने ड ढ का प्रयोग भी देखा होगा और नुक्ता वाले ढ ढ का प्रयोग भी देखा होगा। इन्हें हम नुक्ता भी कहते हैं और तलबिंदु भी कहते हैं। अब इन पर चर्चा करते हैं। हमने कई शब्दों में इन ड ढ का प्रयोग भी देखा है और इनका भी प्रयोग देखा है। अक्सर हम ज़्यादातर इनका ही प्रयोग करते हैं, जिस कारण हम हिंदी गलत लिख लेते हैं, परंतु हमें यह पता नहीं रहता कि इनका प्रयोग कहाँ होना है। इस video में हम इन्हीं पर चर्चा करेंगे। ड ढ का प्रयोग शब्द के पहले किया जाता है, अर्थात ड ढ का प्रयोग शब्द के पहले किया जाता है। उदाहरण के लिए ढोलक, ढक्कन, डालना आदि। जबकि नुक्ता वाले ढ ढ का प्रयोग शब्द के बीच या अंत में किया जाता है। उदाहरण के लिए गढ़वाल, जोड़ना, लड़ना आदि ऐसे शब्द होते हैं। एक उदाहरण हम इसका भी लेते हैं। एक तो हमने लिया है और दूसरा भी लेते हैं, बाढ़। अब आपको यह समझ आ चुके होंगे यह नियम, यह बहुत ही महत्वपूर्ण नियम है। परंतु एक बात और है, इनका प्रयोग संस्कृत भाषा में नहीं होता है, जैसे उत्तराखंड।
उत्तराखंड। यह संस्कृत का शब्द है। इसमें हम इस ढ पर नुक्ता या तलबिंदु नहीं लगाते। आपको अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर अवश्य करें ताकि मैं आपको और अधिक कीमती जानकारी लेकर आऊँ।